हेलो एवरीवन, आज हम लोगों ने dehiscence करनी है। तो कल हमने इंटरनल स्ट्रक्चर कंप्लीट कर लिया था। देखो dehiscence ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, जस्ट आपको ये पता होना चाहिए। देखो जैसे आपका एंथर, ये पूरा का पूरा एंथर जब ड्राई हो गया, अब ड्राई होने के बाद क्या होगा कि जब ये पूरा का पूरा ड्राई हो गया कि आपका ये जो स्टेराइल टिश्यू, मैंने उस दिन आपको बताया था कि यहाँ पे जो सेल है इनका काम सिर्फ और सिर्फ नरिशमेंट प्रोवाइड करना और कुछ नहीं है। तो ये क्या, जब ये सारे के सारे टिश्यू पूरा का पूरा है ये ख़त्म हो जाएगा ना, ये डीजनरेट हो जाएगा, उसी की वजह से क्या होएगा, यहाँ पे एक चैम्बर की फॉर्मेशन होगी। ये देखो जैसे अब dehiscence के टाइम पर कुछ ऐसा दिखेगा। अब देखो ये हाफ है, इसके जैसा आप इधर इमेजिन करो कि ये भी पहले ऐसा था, अब ऐसे हो गया। कैसे हुआ कि यहाँ पे सारा का सारा देखो एक चैम्बर बन गया है। ये सारा का सारा जो टिश्यू है, ये सारा का सारा टिश्यू क्या हो गया, डीजनरेट हो गया। डीजनरेट होने की वजह से यहाँ पे एक चैम्बर की फॉर्मेशन होगी। इस हिसाब से अगर एक एंथर में देखो, डाइथिकस एंथर में एक लोब में एक चैम्बर की फॉर्मेशन हो जाएगी। अब इस चैम्बर की फॉर्मेशन के बाद क्या होगा, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पोलन ग्रेन्स प्रेजेंट हो गए हैं। अब क्या होगा, यहाँ पे ये देखो जो हमने शैलो ग्रूव वाला एरिया पढ़ा था, इस रीजन पे अब हमारे पास स्टोमियम की फॉर्मेशन होगी और वो स्टोमियम क्या करेगा, उस स्टोमियम से पोलन ग्रेन सारे के सारे बाहर, जो मतलब यहाँ से जो डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हो जाएगी, लॉन्गिट्यूडनल डिसइंटीग्रेशन होगी ना, तो जहाँ से सारे के सारे पोलन बाहर निकल कर चले जाएंगे। तो अब देखो कैसे होंगे, जैसे ये आपका एंडोथीशियम था, एंडोथीशियम के सेल्स आपने पढ़े थे, ये बहुत ही थिक सेल्स हैं और डेड हैं। तो क्या होगा, जैसे वाटर लॉस होगा, जब ये एंथर ड्राई हो गया तो मतलब उसमें से वाटर लॉस हो गया। वाटर लॉस के बाद क्या होएगा कि जो ये एंडोथीशियम के जो सेल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होने स्टार्ट हो जाएंगे। अब देखो जितने बड़े सेल्स हैं, जब ये छोटे होने स्टार्ट हो जाएंगे तो क्या होगा, ये छोटे होने की वजह से ये सारा का सारा एरिया और भी कनकेव होना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब जब ये देखो ये कॉन्ट्रैक्ट होने स्टार्ट हो गए, जैसे मान लो ये है, तो अब ऐसा कोई वॉल है, ये और भी कॉन्ट्रैक्ट होनी स्टार्ट होगी और भी छोटी होनी स्टार्ट होगी। जैसे ये छोटी होनी स्टार्ट होगी तो यहाँ पे प्रेशर एग्जर्ट होगा, वो प्रेशर के कारण क्या होगा, यहाँ से सेपरेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी और सेपरेशन के बाद क्या होगा, स्टोमियम की फॉर्मेशन, और उस स्टोमियम के फॉर्मेशन के बाद क्या होगा, सारे के सारे स्पोर्स क्या हो जाएंगे, बाहर डिस्पर्स आउट हो जाएंगे। तो ये आपका dehiscence का है सिर्फ इतना।